Friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो हम बात करेंगे वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स मैच के बारे में, जो गाइस खेला जाएगा यहाँ से ब्राज़ील और पराग्वे के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो गाइस इस वीडियो में इन दोनों टीमों के हर एक प्लेयर्स के बारे में फुल डिटेल्स में हम बात करेंगे। बस आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना और ध्यान से देखना, ओके। तो अब हम नज़र डालते हैं सीधे इन दोनों टीमों की फीफा वर्ल्ड रैंकिंग पर। तो guys Brazil FIFA world ranking में फिलहाल के टाइम पर सेकंड पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें पराग्वे फिलहाल के टाइम पर 43 पोजीशन पर है। तो गाइज इन दोनों टीमों की जो पोजीशन है उसमें ही काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो गाइज अब बात आती है कि इन दोनों टीमों में से हम किस टीम को अपनी dream11 team के लिए एक फेवरेट टीम मान चले। तो गाइज मैं फिलहाल के लिए ब्राजील को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। क्यों? क्योंकि फीफा रैंक के अनुसार भी देखा जाए तो एज कंपेयर टू पराग्वे एक बेहतर रैंक लेकर बैठी है ब्राजील, तो इसीलिए मैं इस टीम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन ये मैच इस टीम के होम ग्राउंड में भी है और ये टीम जब भी अपना होम ग्राउंड मैच खेलती है ना, या तो मैच को विन करती है या मैच को ड्रॉ खेलती है, लेकिन ये टीम जल्दी से मैच को लॉस नहीं करती। तो इसीलिए मैं इस टीम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन गाइस हम बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो किस तरह का परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इन दोनों टीमों की ओर से, और वहां से भी क्लियर हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है हमारे समोली टीम क्रिएट करने के लिए dream11 पर। तो नजर डालते हैं इन दोनों टीमों का हेड टू हेड मैचेस पर। तो गाइस इन दोनों टीमों के बीच में लास्ट पांच हेड टू हेड मैच खेले गए, जिनमें से ब्राजील ने इस टीम के सामने तीन मैच विन किए और एक मैच ड्रॉ खेला और एक मैच इस टीम के सामने लॉस भी किया। अटैकिंग वाइज 1.6 गोल पर मैच स्कोर किया, लेकिन डिफेंस से 0.6 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहने का मतलब जब ब्राजील इस टीम के सामने खेलती है तो ऑन एन एवरेज पर मैच में एक और कभी-कभी तो इस टीम के सामने पर मैच में दो या तीन गोल भी स्कोर कर देती है, लेकिन डिफेंस ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। एक कभी-कभी इस टीम के सामने पर दो मैच में सिर्फ एक ही गोल कंसीड करती है। तो परफॉर्मेंस अटैक से लेकर डिफेंस तक, विन से लेकर ड्रॉ तक ब्राजील का हेड टू हेड में काफी शानदार देखने को मिलता है। तो इसीलिए मैं इस टीम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन गाइस जब बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीमों के बीच में खेला गया उस मैच को ब्राजील 2-0 से मैच को विन कर गई। अटैकिंग वाइज इस टीम के सामने दो गोल करे, लेकिन डिफेंस गोल कंसीड नहीं किया। लेकिन उससे भी मुकाबला फिर इन दोनों टीमों के बीच मैच खेला गया और उस मैच को इन दोनों टीमों ने पहले तो डिफेंसिव वाइज ड्रॉ खेला, लेकिन बाद में मैच पेनल्टी तक गया और पेनल्टी में ब्राजील उस मैच को 4-3 से विन कर गई। लेकिन उससे भी मुकाबला फिर इन दोनों टीमों के बीच मैच खेला गया और उस मैच को ब्राजील अपने होम ग्राउंड में इस टीम के सामने 3-0 से मैच को विन कर गई। अटैकिंग वाइज इस टीम के सामने तीन गोल करे, लेकिन डिफेंस गोल कंसीड नहीं किया। अब आप देख सकते हो रिसेंट के तीन हेड टू हेड मैच में ब्राजील ने इस टीम के सामने एक भी गोल कंसीड नहीं किया। तो परफॉर्मेंस अटैक से लेकर डिफेंस तक ब्राजील का ही बेहतर देखने को मिलता है हेड टू हेड का अकॉर्डिंग। लेकिन उससे पिछले दो मैच इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए और दोनों मैच आप मान सकते हो कि दोनों टीमों ने अटैकिंग वाइज ड्रॉ खेले। एक मैच ब्राजील पेनल्टी में हारी थी, वरना उस मैच को वन वन से ड्रॉ ही खेलती, और एक मैच इन दोनों टीमों के बीच में अटैकिंग वाइज ड्रॉ खेल गया। तो परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो हेड टू हेड में ब्राजील का ही बेहतर देखने को मिलता है, तो इसीलिए मैं इस टीम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन गाइस हम बात करेंगे इन दोनों टीमों जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल के टाइम में जो परफॉर्मेंस है एक बार हम उस पर भी नजर डालते हैं। तो गाइस ब्राजील ने खेले हैं करंटली छः मैच, जिनमें से इस टीम ने तीन मैच विन किए, तीन मैच ड्रॉ खेले, लॉस अभी तक किया नहीं है। अटैकिंग वाइज 1.5 गोल पर मैच स्कोर किया, लेकिन डिफेंस 0.5 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहना का तात्पर्य कि ये टीम फिलहाल के टाइम पर ऑन एन एवरेज पर मैच में एक और कभी कभी तो ये टीम पर मैच में दो या तीन और चार गोल तक कर देती है, लेकिन डिफेंस ये टीम सिर्फ पिछले दो मैच में, मतलब दो मैच में सिर्फ एक ही गोल कंसीड करती है। तो परफॉर्मेंस आप मान सकते हो ब्राजील का फिलहाल के टाइम पर भी काफ़ी शानदार है, अटैक से लेकर डिफेंस तक। बात करें जो पिछला मैच इक्वाडोर के सामने ये टीम वन वन से मैच को ड्रॉ खेलकर आ रही है। अटैकिंग वाइज इस टीम ने एक गोल करा लेकिन डिफेंस दो एक गोल कंसीड किया। और एक मैच इस टीम ने अर्जेंटीना के सामने खेला और उस मैच को ये टीम डिफेंसिव वाइज ड्रॉ खेल गई। और अर्जेंटीना कोई हल्की टीम नहीं है, ये फीफा वर्ल्ड रैंकिंग की फिफ्थ नंबर की टीम है, तो उसके सामने टीम डिफेंस से ड्रॉ खेल जाए तो आप मान सकते हो इसका डिफेंस काफ़ी मजबूत है। फिर कोलंबिया के सामने खेली और कोलंबिया कोई हल्की टीम नहीं है, वो भी सिक्सटीन पोजीशन के नंबर की टीम है, तो उसके सामने भी ये टीम वन जीरो से विन की, लेकिन वो मैच इस टीम ने अपने होम ग्राउंड में खेला। अब आप देख सकते हो ब्राजील जैसी टीम एक ही गोल से मैच को विन करे, क्या मतलब हो सकता है इसका कि ये जो मैच होते हैं ना, ये एक्सपेक्टेड मैच होते हैं, इनमें कोई सट्टाबाजी नहीं चलती सच में यार। ऐसा नहीं कि यहाँ पर आपको फिक्सिंग देखने को मिले, क्योंकि ये मैच क्वालिफाइड होते हैं कि आप वर्ल्ड कप खेलो, बड़े बड़े मैच कभी नहीं होते, लेकिन लीग के मैच होंगे तो कुछ ना कुछ अनएक्सपेक्टेड हो ही जाता है। सिर्फ आपको इसलिए तो अनएक्सपेक्टेड नहीं देखने को मिलता, और इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आप ना बड़े मैच में ही ग्रांड लीग खेलो, छोटे मैच में बोलेंगे सब, लेकिन मैं बोलूँगा कि बड़ा में खेलो। अगर बड़ा में खेलोगे तो आपको अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट देखने को मिलेगा। ओके, तो बात करूँ सबसे पहले मुकाबला उरुग्वाई के सामने ये टीम फोर वन से मैच को विन की, एक मैच डिफेंसिव वाइज ड्रॉ खेली और एक मैच ये टीम थ्री वन से मैच को विन किया। तो परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो ब्राजील का काफ़ी शानदार रहा है अटैक से लेकर डिफेंस तक, तो इसीलिए मैं इस टीम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन गाइस हम बात करें पराग्वे का जो करंट फॉर्म, उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल के टाइम में जो परफॉर्मेंस है, एक बार हम उस पर भी नजर डालते हैं। तो गाइस पराग्वे का थोड़ा सा अजीब देखने को मिलेगा। फिलहाल के टाइम पर छः मैच खेले, अभी तक मैच एक भी विन नहीं किया, बल्कि दो मैच ड्रॉ खेले हैं, लेकिन चार मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। अभी तक पिछले छः मैच में एक भी गोल स्कोर नहीं कर पाई ये टीम, लेकिन डिफेंस से one point three goal पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहने का मतलब ये team on an average पर मैच में एक और कभी कभी तो एक बेहतर टीम के सामने पर मैच में दो गोल तक कंसीड कर देती है, और हल्की टीम के सामने तो टीम गोल तक कंसीड नहीं करती। अब आप यहाँ से एक चीज़ तो दिख रही होगी यार, अटैकिंग वाइज इसका एक भी गोल नहीं है यार। मैंने काफ़ी दिन से वीडियो बना रहा हूँ, पहली बार ऐसा मैच कवर कर रहा हूँ जिसमें रिसेंट के एक भी गोल नहीं आया, वास्तव मजाक नहीं कर रहा। ओके, तो डिफेंस इसका टीम का काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस मान सकते हो, क्योंकि 1.3 ज़्यादा नहीं होता, 1.3 बहुत अच्छा होता। तो ये यहाँ से पता चलता है कि जो बड़े मैच होते हैं ना वो काफ़ी डिफेंस खेले जाते हैं, और आपने देखोगे लीग में कम से कम पाँच चार गोल वैसे ही हो जाते हैं हाफ टाइम से पहले, लेकिन आपको यहाँ पर ऐसे नहीं देखने को मिलेगा। अफ्रीका कप ऑफ नेशंस के कितने मेंबर जानते हैं कि मैच खेलते हैं, वो भी कितने लो स्कोरिंग होते हैं, क्यों होते हैं? क्योंकि मैं मान के चलता हूँ गाइज कि यहाँ पर ना सिर्फ फिक्स नहीं होता, कोई भी मैच फिक्स नहीं होता, यहाँ पर वही रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा जो आप उम्मीद करके बैठोगे। तो बस मेरा यही मान मानना है कि बस आप ग्रांड लीग इन्हीं में खेला करो, बाकी फालतू पर ज़्यादा ध्यान दिया करो मत। ओके, तो बात करें जो पिछला मैच पैरागुआ उरुग्वा के सामने वन जीरो से मैच को लॉस कर आ रही है। उससे भी मुकाबला कोलंबिया के सामने डिफेंस ड्रॉ खेली। अब कोलंबिया कोई हल्की टीम नहीं है और उस टीम के सामने टीम डिफेंस ड्रॉ खेले तो आप मान सकते हो डिफेंस इसका भी मजबूत है। लेकिन उससे पिछले तीन मैच इस टीम ने कंसिस्टेंट लॉस किए हैं और एक मैच इस टीम ने अर्जेंटीना के सामने डिफेंसिव ड्रॉ खेला। अब आप देख सकते हो डिफेंस इसका कितना मजबूत है, मतलब अर्जेंटीना कोई हल्की वाली टीम नहीं है और उस टीम के सामने भी टीम डिफेंस ड्रॉ खेले। अगर इस मैच का रिजल्ट भी आपको डिफेंसिव ड्रॉ देखने को मिले तो कोई ताज्जुब वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ से कोलम मतलब पैरागुआ का भी डिफेंस अच्छा है। तो बात आती है इस मैच का फाइनली स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होना चाहिए। अब है गाइस मौका जिसमें हम ग्रैंड लीग बनाते हैं। अब प्रेडिक्शन क्या होती है, अगर आप प्रेडिक्शन को जानने लग गए तो आप ग्रैंड लीग में कभी हारोगे नहीं, ओके, और आप ग्रैंड लीग में हमेशा वन साइडेड विन करोगे। तो गाइस फाइनली बात आती है इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए। तो गाइस हमने सबसे पहले नजर डाली इन दोनों टीमों की फीफा वर्ल्ड रैंकिंग पर, और गाइस फिर नजर डाली हमने हेड टू हेड मैचेस पर, फिर इन दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म पर भी नजर डाली। अगर हम इन तीनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर करें कि कौन सी टीम का बेहतर परफॉर्मेंस है, तो गाइस फीफा रैंकिंग के अनुसार देखा जाए तो ब्राजील एक बेहतर रैंक लेकर बैठी है एज कंपेयर टू परागुआ। तो यहाँ से ब्राजील ही एक फेवरेट टीम निकल कर आती है। बात करें यहाँ से हेड टू हेड में, तो गाइस ब्राजील ने जब भी इस टीम के सामने मैच खेला है, या तो मैच को विन किया या मैच को ड्रॉ खेला, लेकिन इस टीम के सामने एज यूजुअली लॉस नहीं किया। तो यहाँ से भी आपको ब्राजील ही एक फेवरेट टीम देखने को मिलेगी, ना कि परागुआ, ओके। तो बात करें रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग, तो ब्राजील ने या तो मैच को विन किया रिसेंटली या मैच को ड्रॉ खेला, लेकिन लॉस नहीं किया। तो यहाँ पर भी आपको ब्राजील ही एक फेवरेट टीम निकल कर आएगी, ना कि परागुआ। तो गाइस तीनों फॉर्मेट कौन सी टीम फेवरेट टीम निकल कर आई, ब्राजील। परागुआ एक हल्की ही टीम देखने को मिलेगी, लेकिन रिसेंट फॉर्म में आपने ये देखा ना कि परागुआ का डिफेंस कितना मजबूत है। तो यहाँ पर ये मत सोच लेना कि बिल्कुल भी परागुआ इस मैच में गोल कंसीड कर देगी पाँच छः तो आराम से, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें सब आपको जब हाईएस्ट गोल देखने को मिलेंगे, शायद तीन से ऊपर नहीं देखेंगे, मुझे लगता है कि तीन से ज़्यादा गोल इस मैच में देखने को नहीं मिलेंगे। तो फाइनली बात आती है इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन अब क्या हो सकता है। तो गाइस मैं मान के चला हूँ कि इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन जब खूब होगा ना तो यहाँ से दो गोल ब्राजील कर देगी। क्यों? क्योंकि डिफेंस ब्राज़ील का अच्छा है, अटैक से भी अच्छा खेल रही है, और परागुआ फिलहाल टाइम पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा वीकनेस है इसके अंदर कि ये टीम पर मैच में गोल तो कर नहीं पाती लेकिन डिफेंस गोल कंसीड कर देती है। और ब्राज़ील का होम में मैच है तो कहीं ना कहीं आपको दो गोल ब्राज़ील की ओर से देखने को मिल सकते हैं। अब परागुआ इस मैच में गोल करेगी या नहीं करेगी, मेरा मानना नहीं करेगी, तो इसलिए मेरा स्कोर लाइन प्रेडिक्शन इस मैच का टू जीरो है। टू जीरो को प्रेडिक्शन के अनुसार हम अपनी ड्रीम इलेवन टीम जरूर क्रिएट करेंगे ड्रीम इलेवन पर। उससे पहले हम बात भी करेंगे इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में, कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो सबसे पहले नजर डालते हैं ब्राज़ील के प्लेयर्स के बारे में, फिर बात करेंगे परागुआ के प्लेयर्स के बारे में। अभी पोड़ भाई तूने बोला कि ग्रैंड लीग कैसे खेलें, प्रेडिक्शन क्या है। हाँ प्रेडिक्शन मैंने बोला कि इस मैच का टू जीरो, ओके। तो सिर्फ आपको यही याद रखना है जब ग्रैंड लीग टीम बनाओ, आपको याद रखना कि दो गोल से ज़्यादा इस मैच में नहीं होंगे। अब चाहे यहाँ पर सीधा मेसी आ जाए, चाहे नेमार आ जाए, चाहे कोई भी आ जाए, लेकिन आपको फिर भी यही सोचना कि चाहे कितना भी गोल हो लेकिन यहाँ पर दो से ज़्यादा गोल नहीं होंगे, चाहे कितना भी प्लेयर आ जाए, ओके। चाहे एक साथ एम्बाप्पे, नेमार और मेसी तीनों आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ आपको यही सोचना कि इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन वन जीरो है या टू जीरो है या डिफेंसिव ड्रॉ है या थ्री जीरो है, इससे ज़्यादा आपको प्रेडिक्शन नहीं करना है मैच, ओके।
और इसी के अकॉर्डिंग जब आप टीम बनाओगे ना कि इस मैच के स्कोर लाइन प्रेडिक्शन ये होगा, तो आप क्लीन शीट पूरी तरह ब्राज़ील की रखना। ओके, तो हर मैच में मतलब ये तो ऑब्वियस हर टीम में आपको ब्राज़ील की क्लीन चिट रखना, क्योंकि पैराग्वे का तो परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन है, तो इसलिए ज़्यादा चांस है कि इस मैच में ब्राज़ील वन साइडेड विन करेगी। और पैराग्वे सिर्फ आप उन्हीं प्लेयर को पिक करना टीम में, एज ए जैसे कि इस टीम का गोलकीपर को चाहिए आपको, दो प्लेयर वो चाहिए जो आपको डिफेंसिव पॉइंट दें, एक प्लेयर ऐसा चाहिए थोड़ा सा अटैकिंग हो प्लस डिफेंसिव पॉइंट भी दो, तो बस आपको चार प्लेयर इस टीम का वही पिक करना है। अब वो कौन से प्लेयर है जब मैं टीम बनाऊँगा तब बताऊँगा। ओके, तो आप हमेशा याद रखना प्रेडिक्शन पर कभी भी हल्के में ना लेना, प्रेडिक्शन हमेशा मैच की रीढ़ की हड्डी होती है ग्रैंड लीग टीम बनाते समय की। ओके, तो आप इनको जरूर याद रखना। तो फाइनली बात आती है इस मैच के स्कोर लाइन के अनुसार क्या इस मैच की टीम रहेगी। उससे पहले हम बात करेंगे प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है वैसे, अगर आपको वीडियो हल्की सी भी पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना यार। और हाँ, लाल बटन नीचे दिख रहा होगा, मतलब लाल ऑप्शन दिख रहा होगा इस तरह लाइन सी ना, उसको क्लिक करना और चैनल सब्सक्राइब भी हो जाएगा। वैसे आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। ओके, तो चलिए नजर डालते हैं ब्राजील के प्लेयर्स के बारे में सबसे पहले। ब्राजील टीम तरह जो हाईएस्ट गोल टेकर नेमार है, जो कि इस मैच में खेलेगा नहीं क्योंकि ये फिलहाल टाइम पर इंजर्ड चल रहा है। ओके, तो इसको ड्रॉप ही करना। रिचार्लिसन का खेलने का चांस है या नहीं वो आफ्टर लाइनअप पता चलेगा, लेकिन प्रीवियस मैच में तो ये नहीं खेला था। रॉबर्ट फिर्मिनो ये भी खेलने का चांस थोड़ा सा डाउन है, तो इसको भी ड्रॉप करना। राफिना इस मैच में जरूर खेलेगा, अटैकिंग प्लेयर है, ट्राई करके जरूर चलना। एक दो ग्रैंड लीग टीम मिस भी कर सकते हो, पाँच छः में कर सकते हो, क्योंकि अगर गोल नहीं करेगा ना तो ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट दे जाएगा, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं देगा। गैब्रियल बारबोसा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ये इस टीम की तरफ से तब पेनल्टी लेता तब यहाँ से नेमार नहीं खेलता, रिचार्लिसन नहीं खेलता, रॉबर्ट फिरमिनो नहीं खेलता, ये नहीं खेलेंगे तब यहाँ से ना गैब्रियल इस टीम तरफ से पेनल्टी टेकर कहलाएगा। ओके, एवर्टन रिबेरियो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, डिफेंसिव पॉइंट अच्छा देता है और ब्राजील लीग में खेलता है। और यहाँ से मार्किनोस जो कि इस टीम की तरफ से दो गोल कर चुका है, और आप जानते हो डिफेंसिव पॉइंट काफ़ी अच्छा देता है ये, मतलब ज़्यादा इंटरसेप्शन टैकल तो नहीं करता, लेकिन ये ना पासेस बहुत निकालेगी इस मैच में, तो इन्हें पिक करना। लुकास पक्योटा एक डिफेंसिव पॉइंट देने वाला प्लेयर प्लस गोल पोटेंशियल भी काफ़ी हाई रखता है। कैसमीरो प्रीवियस मैच में ही गोल कर रहा और वन साइडेड विन भी किया था इसने, लेकिन मेरा लॉस हुआ था वास्तव में। फिलिप कोतिन्हो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, काफ़ी यंग एंड टैलेंटेड प्लेयर मान सकता हूँ, वो डिफेंसिव पॉइंट भी अच्छा देता है। एंथोनी आर्थर का खेलने का चांस रहेंगे तो आर्थर को हम टीम ट्राई करना तब जब आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो। ओके, तो यहाँ से देखो एक चीज़ क्लियर कि ब्राजील टीम प्लेयर तो ऑब्वियसली सब मिल, बेहतर मिलेंगे, तो यहाँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर अभी के लिए इन तीन का खेलने का चांस नहीं तो इनको ड्रॉप ही करेंगे। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है मैं उन्हीं को अभी के लिए ट्राई करके चल रहा हूँ और उन्हें आप हम टीम में ट्राई करके चल लेना। ओके, तो बात आती है इसमें मतलब जो इस टीम तरफ से वो कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए, तो नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर। तो गाइज असिस्ट में हम देखा जाए तो नेमार नहीं खेलेगा, राफिन्हा इंपॉर्टेंट रहेगा, गैब्रियल जेसस शायद खेल, हाँ शायद खेलेगा, रेनान लोडी दो असिस्ट, रॉबर्ट फिरमानो एक असिस्ट, फ्रेड और डेनिलो दोनों खेलेंगे, तो आप इन दोनों को अपनी टीम में ट्राई करके चल लेना। ओके, तो बात आती है जो सेकंड टीम है उसके जो प्लेयर्स उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं, तो नजर डालते हैं पराग्वे के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइज पराग्वे की टीम तरफ से एंजल रोमेरो यही एक ऐसा प्लेयर जो इस टीम की तरफ से गोल करेगा। आपको ना इनको ट्राई करना जब आपको लगे कि यहाँ से ये टीम गोल करेगी।
तो ये पेनल्टी टेकर भी है और इस टीम तरफ से हाईएस्ट गोल टेकर भी है। अलेजेंद्रो रोमेरो, ये भी दो भाई मतलब दो प्लेयर हैं रोमेरो रोमेरो, आपने ये याद कर करना, लेकिन हमें एंजेल रोमेरो पिक करना है, ना कि एंजेल रोमेरो। ओके, तो यहाँ से एंटोनी सनाबेरिया, ये भी एक अच्छा प्लेयर है, लेकिन फिलहाल के टाइम पर शायद मुझे लगता है कि गोल नहीं कर पाएगा क्योंकि सेकंड टीम ब्राज़ील है तो डिफेंस काफ़ी मजबूत है, तो इनको आप टीम में ट्राई चाहे तो मत भी करो, लेकिन हेक्टर मार्टिनेज शायद डिफेंसिव पॉइंट कहीं ना कहीं दे सकता है, तो इन्हें टीम में ट्राई करके चल लेना। ओके, बात आती है इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए, तो नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट मामले में देखा जाए तो एंजल रोमेरो जो कि डिफेंसिव पॉइंट कहीं ना कहीं दे ही जाता है। यहाँ से स्पिनोला जो कि तीन असिस्ट निकाल चुका है, एंटोनियो जो कि सनाबेरी एक बेहतर प्लेयर है, लेकिन कोई हल्की टीम होती है मैं बोल देता कि आप इन्हें टीम में ट्राई कर लो, लेकिन ब्राजील है शायद यार मन ही नहीं करता कि इसको आप टीम कहीं बोलूँ कि आपसे टीम में ट्राई कर लो, लेकिन एक दो ग्रांड लीग में कर सकते हो क्योंकि आपको सेंटर फॉरवर्ड के रूप में शायद इस मैच में खेलते हुए नजर आए, तो ट्राई करके चले, लेकिन एंजल रोमेरो को जरूर टीम में ट्राई करना। बात आती है इस मैच की स्कोर लाइन प्रेडिक्शन के अनुसार क्या रहनी चाहिए इस मैच जो हमारी स्मॉल लीग टीम है ड्रीम इलेवन पर, तो नजर डालते हैं ड्रीम इलेवन की टीम पर। अब एक चीज़ मैं क्लियर करता हूँ, ओके, एक जस्ट वेट प्लीज़। काफ़ी मेंबर्स के अंदर ना सवाल पैदा हो रहे होंगे कि यार पराग्वे तो काफ़ी हल्की टीम है और ब्राज़ील फिर भी बेहतर टीम है, यार इसमें दो ही गोल से ज़्यादा नहीं होंगे, अब सोच रहे होंगे ऐसे। लेकिन ये ये भी देखो आप यार, जब भी इन दोनों टीमों के बीच मैच हुए तो यहाँ से obviously Brazil two zero defensive draw भी खेल गई एक बार, तो बाद तक पेनल्टी मैच गया, फिर यहाँ से थ्री जीरो हुआ, उससे ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच कहाँ देखने को मिला आपको? नहीं देखने को मिला ना, दो या तीन गोल लास्ट देखने को मिला ना। तो यहाँ से ये चीज़ मानो कि आप इस मैच का भी स्कोर लाइन प्रडिक्शन इतना ही जाएगा। तो इसी के अनुसार मैंने इसलिए दोबारा क्यों बताया, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप ग्रांड लीग खेलो, और ग्रांड लीग खेलो ना तब आप अपने दम पर खेलो कि मुझे खुद की टीम बनानी है, और एज मतलब प्लेयर के एनालिसिस देखने के बाद मुझे टीम के एनालिसिस देखनी है, प्लेयर के एनालिसिस से कुछ नहीं धरा। ओके, तो चलिए नज़र डालते हैं इस मैच की टीम क्या रहेगी हमारी ड्रीम इलेवन पर। तो बात करें गोलकीपर में आपके सामने ऑब्वियसली यहाँ से दो प्लेयर देखने मिलेंगे, सिल्वा और यहाँ से बेकर। बेकर खेलेगा शायद इस मैच में, तो मेरा अपना मानना ही रहेगा कि पराग्वे का गोलकीपर को ट्राई करें, क्योंकि थोड़ा सा अर्जेंटीना बेहतर टीम कहीं ना कहीं, तो इसका टेस्ट हो सकता है। सैंड्रो इंपॉर्टेंट है, मार्किनो शायद नहीं खेलेगा, लेकिन गोमेज ये खेलेगा तो भी बेहतर नहीं मैं मान के चलता। ओके, थियागो सिल्वा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर खेलेगा, मिलिटो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर तो ये भी खेलेंगे। डानियल वास अगर ऑलवेज खेले ना तो टीम का कैप्टन बना देना सीधा बिना सोचे। ओके, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा इसके बारे में, लेकिन इतना बोलूँगा टीम का कैप्टन बना देना। ओके, तो बात करें यहाँ से अलोंसो खेलने का चांस थोड़ा सा डाउन है, टेलस शायद खेल जाए, लेकिन यहाँ से जो प्रीवियस मैच में खेला था यहाँ से इमरसन जूनियर खेला था, मतलब ये और मतलब माइनस पॉइंट देगा तो, लेकिन प्लेयर अच्छा है, डिफेंसिव पॉइंट कहीं ना कहीं दे जाता। तो अभी के लिए मैं ड्रॉप कर और यहाँ से हम पिक करके चलेंगे अभी के लिए कहाँ गया, हाँ तो गाइस यहाँ से बाल बुनिया को पिक करके चलेंगे। ओके, बात करें मिड में तो हम यहाँ से हम के लिए लुकास पकेटा को पिक करेंगे। कश्मीरन प्रीवियस मैच में गोल किया था, ये बिना गोल के भी डिफेंसिव पॉइंट का अच्छी देते हैं, तो इन दोनों को मैं इसलिए अपनी टीम में ट्राई करूँगा। लेकिन राफिना इस मैच में खेलेगा तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। अब फ्रेड ऐसा प्लेयर है फिलहाल के टाइम पर ना असिस्ट बहुत कर रहा है आजकल, और ये बिना गोल के डिफेंसिव पॉइंट भी अच्छा खासा दे देता है, बिना गोल के कम से कम तीस प्लस पॉइंट देने की क्षमता रखता है। अब गोल असिस्ट कर जाए तो यार ये बहुत ज़्यादा पॉइंट दे जाता है, तो उस कंडीशन में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। लेकिन मेरा ना हमेशा मन रहता है कि इसको ड्रॉप करने का। ओके, तो यहाँ से कोतिन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, as a vice captain captain बना सकते हो लो स्कोरिंग मैच में, और ग्रैंड लीग में तो पाँच चार टीम में बना देना, टीम का कैप्टन बेहतर प्लेयर है। ओके, तो यहाँ से बात करें सेंटर फॉरवर्ड में, तो यहाँ से हम गैब्रियल जेसस शायद खेले नहीं खेले, लेकिन विनीसियस जूनियर खेलेगा इस मैच में, मुझे लगता है खेलेगा, तो हम इसे पिक करेंगे, वरना यहाँ से हम पिक कर चलेंगे बारबोसा, गैब्रियल जेसस, जो भी खेलेगा उसी को ट्राई करेंगे। अभी के लिए यहाँ से ड्रॉप। तो सनाबेरी एक बेहतर प्लेयर है, लेकिन मैं यहाँ से अंजल रोमेरा खेलेगा नहीं, हाँ यार इंजर्ड वो भी सुना है मैंने। और हम यहाँ से विला सेंती को पिक करते हैं। ओके, और हमें एक चाहिए डिफेंडर, तो हम यहाँ से गोमेज को टाकते हैं। ओके, कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की तो ऑब्वियसली मेरे यहाँ से कैप्टन अभी के लिए राफिना है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ थियागो सिल्वा को टीम का कैप्टन दूँ, क्योंकि लो स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं एक बेहतर प्लेयर बिना गोल के डिफेंसिव पॉइंट भी अच्छा देता है। और यहाँ से मिलिटाओ एक ऐसा प्लेयर इंटरसेप्शन मतलब टैकल भी अच्छा निकालता है और पासेस की पासेस का भी अच्छा पॉइंट देता है, तो इसलिए चलो टीम का captain Militao, vice captain Thiago Silva. अब आपके सामने चॉइस है राफिन्हा और लुकास पकेटा। ओके, इनको भी बना सकते हो। और बात करें फाइनल प्लेयर के बारे में, तो अभी के लिए कुछ इस तरह नज़र आती है हमारी टीम, तो जिसमें कैप्टन आपके सामने, वाइस कैप्टन आपके सामने। फिलहाल के लिए ये है, आप विनीसियस जूनियर अगर खेलेगा तो टीम का कैप्टन बनाएंगे, लेकिन अभी के लिए नहीं बनाएंगे। ओके, थोड़ा सा हो सकता है थोड़ी सी प्रेडिक्शन में आप थोड़ा सा कहीं ना कहीं कमी हो, क्यों? क्योंकि मेरा दिमाग काम कर रहा था आपको ग्रैंड लीग खेलना आने का, इसलिए मैंने कुछ बातें ग्रैंड लीग के बारे में बताई थी आपको कि प्रेडिक्शन के अनुसार टीम बना। और मेरा मन है ना कि इन तीन प्लेयर को, मतलब सेंटर तो ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट देता नहीं है, अगर गोल असिस्ट करेगा तो ही पॉइंट देगा, वरना इतना ज़्यादा देगा नहीं। लेकिन मिलिटो और थियागो सिल्वा एक ऐसे प्लेयर हैं जो डिफेंसिव पॉइंट भी अच्छा खासे देता है, और थियागो सिल्वा का तो आप जानते हो और मिलिटाओ को आप जानते हो कि ये ऐसे प्लेयर हैं जो हेडर में गोल काफ़ी करते हैं और काफ़ी लंबी हाइट लेकर बैठे हैं, तो इन्हें टीम में ट्राई करके जरूर चलना है। और कश्मीर प्रीवियस मैच में गोल किया, अब ऐसा नहीं कि हर मैच में गोल करेगा, इसका गोल बहुत कम आते हैं, लेकिन जब भी आता है लॉन्ग बॉल्स आते हैं। ओके, तो अभी के लिए ये है फिलहाल के लिए फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल मिलेगी। Thank you so much, video complete देखने पसंद आए तो लाइक करते।